हाँ जी, आप सभी का मैं फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। तो सभी साथियों ने ग्राम सचिव का एग्ज़ाम दिया होगा, जिन्होंने आवेदन अप्लाई किए थे इस भर्ती के लिए। तो जिनका पेपर अच्छा हुआ है उनको मेरी तरफ से एडवांस में हार्दिक शुभकामनाएं, उनका सिलेक्शन ज़रूर होगा, उन्होंने मेहनत की है। दूसरा, आप देख पा रहे हैं कि भाई हरियाणा जीके के हर शिफ्ट में तीन से चार हार्ड लेवल के प्रश्न आए थे, बिल्कुल जिसे मैं कह सकता हूं अच्छे लेवल के प्रश्न मैं कह सकता हूं। और मैं बार-बार उस टाइम वीडियो डाल रहा था कि भाई प्ले लिस्ट है हमारी, वहाँ पर मॉक टेस्ट अवेलेबल है, उन वीडियो को चेक कर लो। मैं बार-बार एक ही बात बोल रहा था कि भाई 50 प्लस वीडियो हैं, चेकआउट कर लें। 15 से 16 मिनट की मेरी एक वीडियो है। और एग्जाम से पहले मैंने दो दिन पहले इतनी अच्छी सीरीज कंप्लीट की थी हार्ड लेवल की, कि मतलब कि कहाँ कहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं। जो एच टेट का एग्जाम हुआ था उसे देखकर मैंने और भी टॉपिक कंप्लीट किए थे। तो भाई वहाँ से प्रश्न आए हैं और ख़ासकर जो हमारी लास्ट सात दिन की मेहनत थी उसमें से बहुत ही ज़्यादा प्रश्न आए हैं, अच्छे लेवल के, हार्ड लेवल के, कि मैं ये नहीं कह सकता कि एक भी शिफ्ट में हमारा कोई प्रश्न नहीं मिला, मतलब जो हमने नहीं करवाया हो, सारे प्रश्न करवाए हैं। हर शिफ्ट में मैं ये कह सकता हूँ कि मेरा जो 99 मान रहा हूँ मैं अपने आप को, 100% कोई नहीं होता, ठीक है, 99% मेरा मैच हुआ है। और बहुत बड़े-बड़े चैनल हैं और उन्होंने अपने आप स्वीकार भी किया कि भाई ये प्रश्न मैंने नहीं करवाया, हरियाणा जीके का मैंने ये नहीं करवाया। तो भाई यहाँ पर सारा लेवल कंप्लीट था। और दिखाऊंगा हमारा जो लेवल था वो प्रश्न आए हैं और बिल्कुल सही आंसर दूंगा आपके सामने कि कौन-कौन से अच्छे लेवल के प्रश्न थे और कौन से प्रश्न का कहाँ से संबंध है, क्योंकि उन्होंने आंसर की भी साथ के साथ बताई है चैनल पर, लेकिन उनकी जो आंसर की है और जो उनके आंसर बताए गए हैं वो गलत बताए गए हैं। काफ़ी प्रश्नों के आंसर गलत हैं। मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, जल्दबाजी मैं बिल्कुल नहीं करता हूँ, मैं इंतजार करता हूँ हर बात का, चाहे मुझे देर हो जाए। तो अब वो प्रश्न मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, तो भाई चेकआउट कर लेना कि आपके कितने प्रश्न अच्छे लेवल के जो आए हैं वो ठीक है, या फिर कितने में आपका तुक्का लगा है या नहीं लगा है, और आगे कैसे पढ़ना है ये भी जानकारी दूंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहले जो नए साथी हैं इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर देना सभी ग्रुप में। तो भाई सच्चाई आपके सामने है, तो भाई देख लें एक बार जो भी है आपके सामने है। वैसे मैं आपको बताऊं हर शिफ्ट में 25 यानी 20-22 के करीब प्रश्न आए, 18 से ज़्यादा ही प्रश्न है, लगभग 20 के करीब भी हो सकते हैं एक दो शिफ्ट में। तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि भाई सारे प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, जो अच्छे लेवल के प्रश्न है इसमें से भी कुछ रह गए हैं, दो चार प्रश्न, लगभग पंद्रह प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। अगर मैं इसे डिवाइड करूँ तो लगभग यहाँ से चार के करीब एक शिफ्ट में प्रश्न बन जाते हैं, चार कम से कम, और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच भी हो सकते हैं हर शिफ्ट में। ऐसे प्रश्न आए हैं जो बार बार हम आपसे बोलते थे जब हम वीडियो डालते थे कि भाई चार पाँच प्रश्न आपको अच्छे लेवल के मिलेंगे, अगर वो आपके ठीक हो जाते हैं तो आप दूसरे से ज़रूर आगे जाएंगे। और आसान पेपर था और आसान पेपर में चार पांच प्रश्न हरियाणा जीके के जो अच्छे लेवल के हैं और वो ठीक हो जाएं तो वो आपको दूसरे से आगे जरूर कर देंगे। और हुआ होगा कुछ साथियों के साथ ऐसा जिन्हें इसका फायदा हुआ, जो हमारे साथ थे, जिन्होंने हमारी वीडियो देखी या फिर हमारे पेड स्टूडेंट है जिन्होंने हमारा बैच लिया है, उनको जरूर इस चीज़ का फायदा हुआ है। तो देख लेते हैं भाई कौन कौन से अच्छे लेवल के प्रश्न हैं। आप बार बार मैसेज भी करेंगे सर कट ऑफ बताएं, कट ऑफ की जो मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा, आज कट ऑफ संभव नहीं है, एक साथ ऐसा नहीं हो सकता। बहुत सारे चैनल ऐसे हैं जिन्होंने कट ऑफ डाली है, ऐसा एक साथ नहीं होता, इंतजार करना होगा और कल मैं आपको कट ऑफ बता दूंगा, ठीक है। एक साथ ऐसे हम नहीं बता सकते, दूसरों की जैसी हमारी आदत नहीं है, धैर्य रखें, कल देखते हैं कट ऑफ के लिए, ठीक है। तो वो प्रश्न चेकआउट कर ले भाई, आपका प्रश्न ठीक है या गलत है। कुछ ऐसे हैं जिन्होंने आपको गुमराह कर दिया कि इसका ये आंसर है और वो हो सकता है आपका एक नंबर वहां से माइनस हो सकता है, या फिर जिसे विश्वास है उसका प्लस हो सकता है। तो भाई देख लें आप, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जानकारी दे रहा हूं जो भी प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूं। तो यहां से जो पहला प्रश्न है भाई वो देख लें, अब आपका कौन सा प्रश्न बनेगा, एक मिनट। तो पहला प्रश्न भाई, ये प्रश्न देखें भाई, चमत्कार हुआ इस प्रश्न में। तो कलसिया का संबंध किस क्षेत्र से है? बिल्कुल ये जो आज का पेपर था इवनिंग शिफ्ट में ये प्रश्न आया है। कुछ प्रश्न की लैंग्वेज ऐसे ही थी, या फिर कलसिया एक राजा थे उसका कुछ संबंध है। तो ये हमने पेपर होने से एक दिन पहले ये प्रश्न हमने कंप्लीट किया था भाई। बिल्कुल मैंने एक वीडियो डाली थी, कम से कम इस वीडियो से छः से सात प्रश्न आएंगे, उसमें मैंने शायद इसको कंप्लीट किया है, मतलब कि एक या दो दिन पहले ही मैंने वीडियो डाली थी, वहां पर ये प्रश्न मैंने कंप्लीट करवाया था भाई। सभी के सामने प्ले लिस्ट में वीडियो मिल जाएगी, चेकआउट कर लेना, वहां पर मिल जाएगा ये। और ये पेपर में आया भाई अच्छे लेवल का। तो कलसिया का संबंध किस क्षेत्र से है? छछरौली से है। मेरा जो प्रश्न था मैंने ये बोला था भाई छछरौली का जो किला है इसे किस दूसरे नाम से जानते हैं? कलसिया का किला। तो बात वहीं पर आ गई भाई घुमाकर, ठीक है। तो जरूर फायदा हुआ होगा जिन कैंडिडेट ने उस वीडियो को देखा होगा ढंग से। तो अगला प्रश्न, जी हाँ जबरदस्त प्रश्न है भाई। मैंने हवेली का एक टॉपिक था हवेली से संबंधित, वो कंप्लीट किया था और मोस्ट अर्जेंट जो जबरदस्त हवेली थी अच्छे लेवल की, वहां पर मैंने एक प्रश्न पूछा था कि प्राचीन गुंबद स्मारक हरियाणा में कहां पर है। और ज्यादातर यूट्यूब वाले बोल रहे हैं भाई भिवानी और कैथल, भाई ढूंढ कर भी नहीं मिलेंगे भिवानी और कैथल ऑप्शन में, आंसर की में नजर नहीं आएंगे, पलवल है भाई इसका राइट आंसर। और मैंने करवाया है प्रश्न, प्राचीन गुंबद स्मारक हरियाणा में कहां पर है? पलवल में है। और स्थान मैं आपको बता रहा हूं सेक्टर दो, जी हाँ, जो पलवल मार्केट है जिसे मीनार गेट कहते हैं, उसके अंदर से रास्ता जाता है प्राचीन गुंबद के लिए भाई, वहां पर है, नोट आउट कर लेना भाई, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
ओटू बैराज हरियाणा में कहाँ पर है? जी हाँ, कितनी बार ये प्रश्न मैंने अभी नदियों का एक टॉपिक डाला था, रेणुका से संबंधित बहुत सारी गिरी के बारे में समझाया था। ये यमुना की जो पूर्वी नदी है हरियाणा की, वहाँ से एक गिरी पर जो मतलब कि रेणुका बांध है वहाँ पर उसको लेकर मैंने समझाया था। साथ के साथ मैंने बोला था कि हो सकता है ओटू झील या ओटू बैराज आपसे पूछ ले, तो इसका जो राइट आंसर है घग्गर, जिस घग्गर हाकरा नदी कहते हैं, तो भाई यहाँ से ये बन सकता है। ये तो अच्छा लेवल का नहीं है, इसे मैं फिफ्टी फिफ्टी कह सकता हूँ, ये आपको मिल जाएगा तकरीबन सभी जगह, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो भाई देख लें, ये भी कुछ ऐसा प्रश्न है जिसने हमारी वीडियो देखी होंगी जरूर यहाँ से उसे फायदा होगा। घुमाकर पूछा गया था ये प्रश्न, शासक विग्रह चतुर्थ के तीन अभिलेख के स्तंभ कहाँ से है और किनका संबंध है? टोपरा से इनका संबंध है, ठीक है। अगला प्रश्न, ये मंडल नहीं पूछा था, ये इजी प्रश्न है, तीन ऑप्शन मंडल वाले थे, ठीक है, उनमें से कौन सा नहीं है। तो भाई ये देख लें, 2013 आंसर बताया भाई बड़े बड़े आदमियों ने, क्या बताया है? 2013 है भाई, गलत है 2013 ये जो संस्थान है प्रबंधन संस्थान जो कि रोहतक में है, इसकी स्थापना 2009-10 में हुई थी भाई। ऑप्शन में 10 नहीं था, ऑप्शन में सीधा 9 है भाई, बिल्कुल यही है, ठीक कर लेना। जिसने सोचा है कि मेरा एक नंबर माइनस हो गया तो भाई वो प्लस कर लेना, और जो सोच रहा भाई 2013 है तो वो माइनस कर लेना अपना एक नंबर। तो भाई जबरदस्त प्रश्न है भाई, ये हमने कंप्लीट किया था अपने बैच में, और जिन्होंने हमारी वीडियो देखी है, और हो सकता है मैंने इस प्रश्न को हार्ड लेवल का प्रश्न है, ये हमारे चैनल पर भी इसकी वीडियो मिल जाएगी, 50 प्लस वीडियो वहाँ से आप देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि भाई हमने नहीं करवाए, बिल्कुल करवाए हैं, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे वीडियो, बहुत सारी वीडियो है हार्ड लेवल की, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो भाई इसी के बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा, ये आप सभी जानते हैं इसकी फुल फॉर्म क्या हो सकती है। तो ये देखें, आज की इवनिंग शिफ्ट में फिर से एक ज़बरदस्त प्रश्न आया है। प्राचीन स्थल करके पोलर का संबंध पूछा था, कई बार पोलर्ड के नाम से भी आता है, ठीक है, पोलर्ड या पोलर के नाम से भी आता है। तो मैं आपको बता दूं इसका जो संबंध है पोलर्ड नगरी यानी कि रावण नगरी। जी हाँ, कितनी बार चिल्ला चिल्ला कर मैंने इसका आंसर बताया था भाई, इसका संबंध कहाँ से है? कैथल से है। बचपन रावण का यहीं पर बीतता था भाई, इसलिए मैं बार बार बोल रहा था। तो इसका जो राइट आंसर क्या रहेगा? कैथल रहेगा भाई। एक नंबर प्लस कर लेना भाई कैथल वाले, जिसने इसको ठीक किया होगा एक नंबर का जरूर फायदा होगा आसान पेपर में, क्योंकि पेपर ठीक था, आसान था बिल्कुल, सभी ने अच्छे मार्क्स लिए होंगे, लेकिन जिसने इस हार्ड लेवल को कंप्लीट किया है उसे जरूर बेनिफिट होगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि भाई पढ़ लो, हार्ड लेवल तक तैयारी कर लो। इसलिए मैं बार बार चिल्ला चिल्ला कर आपसे ये बोलता था कि भाई हार्ड लेवल के प्रश्न की तैयारी करें। कुछ ऐसे थे कमेंट करते थे कि कुछ भी नहीं आएगा, तो भाई देख लें आपके सामने है।
अगला देखते हैं प्राचीन रचना। जी हाँ, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। सबसे पहले मैंने प्रश्न करवाया था अपने चैनल पर, प्राचीन रचना अमृतवाणी से किसका संबंध है। मैंने कितनी बार बोला संत गरीबदास, संत गरीबदास इसका आंसर रहेगा। हार्ड सीरीज में कितनी बार मैंने रचना कंप्लीट करवाई है, बार बार बोला मैंने संत गरीबदास से संबंधित। तो ठीक है भाई, आपकी मर्जी है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा संत गरीबदास। जी हाँ, अगला प्रश्न देख लें, ये तो जी है ग्राम पंचायत जो फरीदाबाद है इसका, ठीक है। जो तहसील है कोसली नहीं थी, तीन बाकी गुरुग्राम की तहसील थी, कोसली आपके रेवाड़ी में है, ठीक है। रानिया का संबंध जाते जाते मैं चिल्लाता चिल्लाता बोल रहा था भाई, मैंने जो आपका हड़प्पा कालीन सभ्यता है, सिंधु घाटी सभ्यता है, ये तांबे के छल्ले, तेरह छल्ले, या फिर राजा का मुकुट, ठीक है, पाँच हजार साल पुरानी कब्रिस्तान, ये सारा टॉपिक मैंने कंप्लीट किए थे एक वीडियो में, और उसमें मैंने बोला था स्पेशल की रानिया का संबंध सिरसा से है और कुनिंद का अम्बाला से है, कुणाल का फतेहाबाद से है, राखीगढ़ी का हिसार से है, मीताथल का भिवानी से है, औरंगाबाद या, या प्रकट नाम का भिवानी से है। तो ये सारे टॉपिक मैंने कंप्लीट करवाए थे अच्छे लेवल के भाई, सीधा ऐसे भी पूछ सकता है। और एक और बात बोली थी मैंने कि रानिया का प्राचीन नाम भी पूछ सकता है, तो राजपुर। ठीक है भाई, मत पढ़ो, आपकी मर्जी है, जिसने इसका फायदा उठाया उसे जरूर फायदा मिलेगा, नौकरी मिलेगी सीधी। ठीक है भाई, अगला देख लेते हैं, ये तो इजी प्रश्न है, ये तमिल घोषित की थी, ठीक है, दूसरी राजभाषा जो बंसीलाल थे मेरे हिसाब से शायद, जिन भजनलाल, इसमें से देख लेना भाई एक बार, ठीक है। और हरियाणा की जो सतारक समारा है, जो महाराजा ताराचंद, ठीक है। तो ये कुछ प्रश्न मैं लेकर आया हूँ, पूरा कंप्लीट लेकर नहीं आया हूँ, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती। तो यहाँ से मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, आसान तो हर कोई पढ़ता है, कुछ अलग पढ़कर जाएंगे तो सिलेक्शन पक्का होगा, ठीक है। आसान तो हर कोई पढ़ता है, अगर कुछ अलग पढ़कर जाएंगे तो सिलेक्शन जरूर होगा। और दूसरी बात, कुछ हो कि मेरे पास कमेंट भी आएगी, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, उल्टी सीधी कितनी हजार बार, लाख बार, कितनी बार आप कमेंट करें, सच्चाई आपके सामने है। और देखो, अपनी प्रशंसा अपने मुंह से करना गलत बात है, लेकिन मैंने आपको सच्चाई दिखाई है भाई, ठीक है। मैं शांत था, चार शिफ्ट तक मैंने वेट किया है और बिल्कुल मैं शांत बैठा था कि एक बार एग्जाम क्लियर हो जाए, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि लेवल कैसा था और हमारी पढ़ाई का लेवल कैसा है, मैच हुआ है नहीं हुआ, सच्चाई आपके सामने है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट कर देना। एक और बात मैं आपको इस वीडियो में बताना चाहता हूँ, जी हाँ, हरियाणा पुलिस का बैच स्टार्ट कर रहे हैं, एक बार आपको पे करना है। और मैं फिर से कह रहा हूँ, हरियाणा जीके का ऐसा ही लेवल कंप्लीट करके दूंगा, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा और पूरा मैच होगा। पूरा विश्वास के साथ कह सकता हूँ, 2020 की करंट अफेयर जैसे मैंने फ्री दी है लास्ट बैच में, 2021 की भी ऐसे ही मिलती रहेगी, 20 की भी मिलेगी, फुल कंप्लीट दूंगा हार्ड लेवल तक, मतलब कि कंप्लीट करके, ठीक है। और एक बार फीस देनी है, दो सौ निन्यानवे रुपये फीस है भाई। जिस भाई को लेना है तो वो मैसेज कर देना, नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस पर मैसेज कर देना, यहाँ से फुल कंप्लीट बैच मिल जाएगा, ठीक है। जब तक आपका हरियाणा पुलिस का एग्जाम होगा, कोई भी डेट हो, कैसे भी जब तक होगा।
ठीक है, फिलहाल के लिए ऑफर है। और जो पुराने साथी हैं उन्हें 50% छूट दी जाएगी भाई। 15 तारीख से बैच स्टार्ट है। तो फिलहाल के लिए इतनी ही जानकारी है। और जो सुपरवाइजर वाले हैं या लैब अटेंडेंट वाले, उनके लिए कुछ ना कुछ उपलब्ध कराएंगे नोट्स वगैरह। तो आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।